नमस्कार दोस्तों, आज हमारी शिक्षण अभिरुचि की क्लास सेकंड है, तो चलिए चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, पाठ्य में नैतिक शिक्षा को शामिल करने के विषय में आपका क्या विचार है? मतलब पाठ्य में नैतिक शिक्षा को शामिल करने के विषय में आपका क्या विचार है? तो ऑप्शन ए, यह छात्रों के चरित्र के विकास के लिए लाभकारी हो सकती है। ऑप्शन नंबर दो, इसका कोई लाभ नहीं है। ऑप्शन नंबर तीन, यह छात्रों में एक बोझ मात्र है। और ऑप्शन नंबर चार, नैतिक शिक्षा केवल पुस्तकों द्वारा नहीं दी जा सकती। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? मतलब नैतिक शिक्षा को क्या पाठ्य पुस्तक में शामिल करने पर आपका क्या विचार है? तो क्या विचार है, जल्दी जल्दी कमेंट करो। तो इसका सही राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, इसका राइट आंसर होगा यह शिक्षा यह छात्रों के चरित्र के विकास के लिए लाभकारी हो सकती है। अगला क्वेश्चन है, विशिष्ट बालक वह होते हैं जो, मतलब विशिष्ट बालक कौन से होते हैं? वह होते हैं जो ऑप्शन ए शारीरिक रूप से औसत से विशिष्ट हों, ऑप्शन नंबर बी मानसिक रूप से औसत से विशिष्ट हों, ऑप्शन नंबर सी सामाजिक रूप से औसत से विशिष्ट हों, और ऑप्शन नंबर डी है मानसिक, शारीरिक, सामाजिक और संवेगात्मक रूप से औसत से विशिष्ट हों। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? वीडियो को शेयर कर दो जल्दी जल्दी। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, शारीरिक रूप से औसत से विशिष्ट हों। क्या होगा? शारीरिक रूप से औसत से विशिष्ट हों, वो विशिष्ट बालक होते हैं। अगला क्वेश्चन है, छात्र नैतिक शिक्षा को तभी ग्रहण कर सकते हैं जब, मतलब छात्र नैतिक शिक्षा को तभी ग्रहण कर सकते हैं जब ऑप्शन ए शिक्षक स्वयं का उस, शिक्षक स्वयं उसका आचरण करे, ऑप्शन नंबर बी परीक्षा में इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाए, ऑप्शन नंबर सी नैतिक शिक्षा सबके लिए अनिवार्य कर दी जाए, और ऑप्शन नंबर डी नैतिक शिक्षा को पाठ्यक्रम में जोड़ देना चाहिए। तो छात्र नैतिक शिक्षा को तभी ग्रहण कर सकते हैं, कब ग्रहण कर सकते हैं आपके अनुसार? तो जल्दी जल्दी कमेंट में आंसर दो। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। परीक्षा में इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाए तो प्रश्न पूछा जाएगा तो नैतिक शिक्षा को बच्चे पढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, आपकी दृष्टि में छात्रों का अधिकतम विकास होगा। आपकी दृष्टि में छात्रों का अधिकतम विकास होगा ऑप्शन ए शारीरिक परिश्रम द्वारा, ऑप्शन नंबर दो मानसिक कार्य द्वारा, ऑप्शन नंबर सी अच्छे साहित्य द्वारा, और ऑप्शन नंबर डी है साहित्यिक सांस्कृतिक गतिविधियों द्वारा। तो आपकी दृष्टि में छात्रों का अधिकतम विकास किससे होगा? अधिकतम विकास होगा शारीरिक परिश्रम द्वारा, मानसिक कार्य द्वारा, अच्छे साहित्य द्वारा, सांस्कृतिक गतिविधियों द्वारा। जल्दी जल्दी आंसर दो। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी मानसिक कार्यों द्वारा। छात्रों का अधिकतम विकास किससे होगा? मानसिक कार्यों द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भय और दंड का प्रभाव बच्चों को अनुशासनहीन बना सकता है। मतलब भय होगा और दंड कर देंगे अपन तो बच्चों को प्रभाव बच्चों को अनुशासन बना सकता है। इस कथन से आप ऑप्शन ए पूर्ण सहमत है, ऑप्शन नंबर दो बी आंशिक रूप से सहमत है, ऑप्शन नंबर सी अनिश्चित है, और ऑप्शन नंबर डी पूर्ण सहमत है। तो आपके विचार में क्या है इसका राइट आंसर?
<clears throat> मतलब पूर्ण सहमत हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा, क्योंकि भय और दंड, यदि हम बच्चे को डराएंगे और उसको दंड देंगे तो बच्चा अनुशासनहीन बन सकता है। तो इस कथन से हम पूर्ण सहमत हैं, इस कथन से हम पूर्ण सहमत हैं। अगला क्वेश्चन है, आपके विचार में शिक्षा क्या है? मतलब आपको विचार में शिक्षा क्या है? ऑप्शन ए साक्षर बनने का साधन, ऑप्शन नंबर बी एक राष्ट्रीय कर्तव्य, ऑप्शन नंबर सी समाज सुधार का साधन एवं माध्यम, और ऑप्शन नंबर डी है मानव का संस्कार रूपी आवरण, मानव का संस्कार रूपी आवरण। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? आपके विचार में शिक्षा क्या है? जल्दी जल्दी आंसर दो। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी समाज सुधार का साधन एवं माध्यम। राइट आंसर क्या होगा? समाज सुधार का साधन एवं माध्यम इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कि शिक्षा से क्या होता है? समाज सुधार भी होता है और समाज सुधार करने का एक साधन या माध्यम है शिक्षा। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोविज्ञान का अध्ययन किसके लिए सर्वाधिक आवश्यक है? मतलब बाल मनोविज्ञान का अध्ययन किसके लिए सर्वाधिक आवश्यक है? तो किसके लिए? ऑप्शन ए माध्यमिक शिक्षक के लिए, ऑप्शन नंबर बी विश्वविद्यालय शिक्षक के लिए, ऑप्शन नंबर तीन सी है प्राथमिक शिक्षक के लिए, और ऑप्शन नंबर डी सभी के लिए। तो बाल मनोविज्ञान का अध्ययन किसके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो किसके लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? जल्दी जल्दी कमेंट करो। सत्ताईस में का आंसर क्या हो, सात सात क्या होगा आंसर? आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। माध्यमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का अध्ययन किसके लिए सर्वाधिक आवश्यक है? माध्यमिक शिक्षक के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा समाजीकरण का एक प्रमुख कारण है? Option A computer, option number B है आनुवंशिकता, ऑप्शन नंबर सी राजनीतिक दल, और ऑप्शन नंबर डी परिवार। तो निम्न में से कौन सा समाजीकरण का एक प्रमुख कारण है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी परिवार। मतलब परिवार से अपन एक समाजीकरण, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक को ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को और क्या सिखाना चाहिए? मतलब एक शिक्षक है उसको ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को और क्या सिखाना चाहिए? ऑप्शन ए लक्ष्य प्राप्ति के लिए अथक प्रयास, ऑप्शन नंबर बी विपरीत परिस्थितियों में भी संयम और संतुलन न खोना, ऑप्शन नंबर सी है समय का सदुपयोग, और ऑप्शन नंबर डी है ये सभी। तो एक शिक्षक को ज्ञान के अलावा अपने विद्यार्थियों को क्या और क्या सिखाना चाहिए? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा, मतलब ये सभी सही हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, आपके ख्याल में छात्रों के लिए उपयुक्त पाठ्यक्रम वह है जो ऑप्शन ए उनके विकास में सहायक हो, ऑप्शन नंबर बी छात्रों के स्तर के अनुरूप हो, ऑप्शन नंबर सी समाज की आवश्यकताओं को पूरा करे, और ऑप्शन नंबर डी है ये सभी। तो आपके ख्याल में छात्रों के लिए उपयुक्त पाठ्यक्रम कौन सा है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा?
ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, उनके विकास में सहायक है, उनके विकास में सहायक हो वह उपयुक्त पाठ्यक्रम होगा, वह उपयुक्त पाठ्यक्रम होगा। अगला क्वेश्चन है, सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? दो हज़ार, दो हज़ार, दो हज़ार एक, दो हज़ार से दो हज़ार चार, दो हज़ार चार, दो हज़ार पाँच, दो हज़ार चौदह, दो हज़ार पंद्रह। तो सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत किस वर्ष हुई? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा दो हज़ार से दो हज़ार एक। अगला क्वेश्चन है, कक्षा शिक्षण की विश्लेषणात्मक विधि के अधीन छात्र, मतलब कक्षा शिक्षण की विश्लेषणात्मक विधि के अधीन छात्र अज्ञात से ज्ञात की ओर बढ़ता है। Option A. Option number B है दो ज्ञात तथ्यों की तुलना करता है। ऑप्शन नंबर सी दो ज्ञात तथ्यों का विश्लेषण करता है। ऑप्शन सी डी है ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, अज्ञात से ज्ञात की ओर बढ़ता है। मतलब किसी भी चीज़ का अपन विश्लेषण करेंगे हैं तो उससे पहले अपन जानते नहीं थे, फिर उसके बारे में जानेंगे खोजेंगे तो अज्ञात से ज्ञात की ओर बढ़ता है। ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, अनौपचारिक शिक्षा किन के लिए है? मतलब अनौपचारिक शिक्षा किन के लिए है? जो शिक्षा पूरी करने से पहले स्कूल छोड़ चुके हैं, उन बच्चों के लिए जो कहीं कहीं काम कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं। ऑप्शन नंबर सी है उन बच्चों के लिए जो स्कूल नहीं जाते हैं, और ऑप्शन नंबर डी ये सभी। तो शिक्षा किन के लिए, अनौपचारिक शिक्षा किन के लिए है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, जो शिक्षा पूरी करने से पहले स्कूल छोड़ चुके हैं उनके लिए अनौपचारिक शिक्षा है। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय से विद्यालय से छात्रों के भगाने का कारण है, मतलब विद्यालय से छात्रों के भागने का कारण है, सॉरी भागने का कारण है, मतलब विद्यालय से छात्र क्यों भाग जाते हैं, तो इसका क्या कारण है? तो ऑप्शन नंबर एक रुचिकर कक्षा शिक्षण नहीं होना, मतलब उनकी रुचि के अनुसार कक्षा का शिक्षण नहीं होना। ऑप्शन नंबर बी छात्रों की शिक्षा में रुचि नहीं होना, मतलब उनकी रुचि नहीं है शिक्षा में। ऑप्शन नंबर सी है छात्रों को दंड नहीं देना, मतलब छात्रों को दंड नहीं देना। और ऑप्शन नंबर डी है अध्यापकों की समस्या के प्रति उदासीनता, अध्यापकों की समस्या के प्रति उदासीनता। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए रुचिकर कक्षा शिक्षण नहीं होना, मतलब रुचिकर, अगर रुचिकर उनकी कक्षा शिक्षण नहीं होगा तो उनका मन नहीं लगेगा और वो भागने का कारण भाग जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, बाल मनोवैज्ञानिक की सहायता से शिक्षक किस बात का ज्ञान प्राप्त कर सकता है? बाल मनोविज्ञान की सहायता से शिक्षक किस बात का ज्ञान प्राप्त कर सकता है? छात्रों की अभिरुचि, छात्रों की क्षमता, छात्रों का चेतन और अचेतन व्यवहार, और ऑप्शन नंबर डी है ये सभी। मतलब छात्र बाल मनोविज्ञान की सहायता से शिक्षक किस बात का ज्ञान प्राप्त कर सकता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा, छात्रों की अभिरुचि। किसका? छात्रों की अभिरुचि। अगला क्वेश्चन है, कक्षा शिक्षण की उत्तम प्रणाली वह है जिसमें प्रश्नोत्तर की आवश्यकता नहीं पड़े। ऑप्शन नंबर बी है अध्यापक छात्रों से प्रश्न पूछे। ऑप्शन नंबर सी है छात्र अध्यापकों से शंका समाधान करे। और ऑप्शन नंबर डी है अध्यापक और छात्र दोनों प्रश्न पूछें। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? कक्षा शिक्षण की उत्तम प्रणाली वह है जिसमें राइट आंसर होगा प्रश्नोत्तर की आवश्यकता नहीं पड़े, जिसमें प्रश्नोत्तर की आवश्यकता नहीं पड़े। अगला क्वेश्चन है, विद्यालय में सभी शिक्षकों को समय पर आना चाहिए क्योंकि इससे ऑप्शन नंबर एक विद्यालय के सभी कार्यक्रम समय पर होंगे। ऑप्शन नंबर बी है छात्रों में अच्छी आदतों का विकास होगा। ऑप्शन नंबर सी है विद्यालय में अनुशासन कायम होगा। और ऑप्शन नंबर डी है उपरोक्त सभी बातों का विकास होगा। तो विद्यालय में सभी शिक्षकों को समय पर आना चाहिए क्योंकि इससे क्या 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 होगा? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त सभी। मतलब यदि शिक्षक समय पर आएंगे तो सभी कार्यक्रम समय पर भी होंगे, अच्छी छात्रों में अच्छी आदतों का भी विकास होगा और विद्यालय में अनुशासन कायम होगा। अगला क्वेश्चन है, बच्चों के पढ़ाई के प्रति गंभीर नहीं होने का कारण है। मतलब बच्चों को पढ़ाई के प्रति गंभीर नहीं होने का कारण है। ऑप्शन एक जीवन के स्पष्ट लक्ष्यों का अभाव। ऑप्शन नंबर बी है शिक्षक के द्वारा उन्हें पुष्ट पोषण नहीं मिलना। ऑप्शन नंबर सी है अशिक्षित पारिवारिक परिवेश। और ऑप्शन नंबर डी है ए और बी दोनों। तो बच्चों के पढ़ाई के प्रति गंभीर नहीं होने का क्या कारण है? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जीवन के स्पष्ट लक्ष्य का अभाव, जीवन के स्पष्ट लक्ष्य का अभाव। अगला क्वेश्चन है, किस शैली के शिक्षण के को आधुनिक युग का आधुनिक युग में उत्तम माना जाता है? मतलब किस शैली के शिक्षण को आधुनिक युग में उत्तम माना जाता है? ऑप्शन ए आदर्शवादी शिक्षण, ऑप्शन नंबर बी है प्रयोगात्मक शिक्षण, ऑप्शन नंबर सी है व्यक्तिगत भिन्नता पर आधारित मनोवैज्ञानिक शिक्षण और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? किस शैली के शिक्षण को आधुनिक युग में उत्तम माना जाता है? ऑप्शन नंबर ए इसका करेक्ट आंसर होगा आदर्शवादी शिक्षण, आदर्शवादी शिक्षण। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, वंचित समूह के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ पढ़ना चाहिए, इसका अभिप्राय है। मतलब वंचित समूहों के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ पढ़ना चाहिए, इसका क्या अभिप्राय है? ऑप्शन ए समावेशी शिक्षा, ऑप्शन ए समावेशी शिक्षा, ऑप्शन नंबर बी है विशेष शिक्षा, ऑप्शन नंबर सी है एकीकृत शिक्षा और ऑप्शन नंबर डी है अपवर्जक शिक्षा। तो वंचित समूहों के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थियों के साथ साथ पढ़ना चाहिए, इसका क्या अभिप्राय है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए समावेशी शिक्षा। इसका अभिप्राय क्या है? समावेशी शिक्षा, मतलब वंचित समूह के विद्यार्थियों को सामान्य विद्यार्थी, मतलब सब सबको मिलकर एक साथ शिक्षा साथ साथ पढ़ना चाहिए। मतलब सब, चाहे कोई भी हो, चाहे छोटी कास्ट हो, बड़ी हो, चाहे कैसा भी हो, गरीब हो, अमीर हो, मतलब सबको मिलकर पढ़ना चाहिए। इसका क्या अभिप्राय है? इसको बोलते हैं समावेशी शिक्षा, समावेशी शिक्षा। ओके ओके दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करो ना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों को वीडियो को शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।